आज मैं आप लोगो एक ऐसे एप के बारे में बताऊंगा जो कि आपके मोबाइल में जो इमेजेज है जो हाई क्वालिटी सब्स्क्राइब किजिए और और की साथ शेर किजिए और लाइक कीजिए और चलिए देखते है क्वूं सा एप मैं जिस आप के बारे में बतानाम ही इमेज कंप्रेसर यह जो एप है यह अपने आप में ही बहुत ही छोटा एप है देखिए इसका file size जो है कितना चोटा है 0.94 MB यानि 1 MB से भी कम हूँ इसको आप install करिए install करता हूँ जो install होगे इसको मैं open करता हूँ अब देखिए इस एप कमाल यहाँ पर select image to compress आपको दिखा रहा है इसको allow कर दीजे allow करने के बाद आप जो भी photo आप लेना चाहते है वह उसको select कीजे सरसे पहले तो मैं आपको इन दिखा देता हूँ जो quality मैं दिखा देता हूँ इसका file size देखिए कितना है details में देखिए इसका file size है देखिए 5.48 MB और 3120 x 4160 pixels का है तो चलिए इसको मैं compress करके दिखाता हूँ और इसका image quality देखिए कितना अच्छा है तो चलिए इसको मैं compress करके आपको दिखाता हूँ इमेज कंप्रेसर में मैं जाता हूँ जाकर यहां पर select image to compress select gallery गैलरी में जाकर वह इमेज आप चूज कर लिजे चूज करने के पाद यहां पर आपको शो कर देगा कि देखिए file size in kb आपको इतना है और size in mb आपको 5.23 MB यहां पर इसको compress कर सकते हैं जमान देजे इसको मैं 500 kb में complex करूँगा तो 500 kb यहां पर kb या mb आप जोगी select करना है 100 kb में select कर दीजे करने के बाद simply इसको ok करिए और यह convert now convert करने में थोड़ा time लेगा इस app से एक आपको profit यह होगा कि आपके जो mobile में जो space है आप बहुत ही चीतरी की से use कर सकेंगे photos से ही gallery में आपका जो memory card है phone internal storage जो है वो सबके सब full हो जाते हैं उसके बाद फिर दिक्कत हो जाती है इस app से वो चीज आपको बहुत आसानी से ठीक हो जायागा यह देखिए यह देखिए यह हो गया convert और इसका file size देखिए कितना हो गया 470.91 Kb 0.47 MB इसका हो गया यह storage कहां पर store हुआ है वह आपको यहां पर show कर दे रहा है तो चलिए इसका quality देख लेते हैं कैसा है इसके लिए आप अपना file manager में चले जाए फोल्डर में जाए फोल्डर में आपको देखिए यहां पर image compressor का एक folder त्यार हो गया है इसको आप क्लिक किजिए यहां पर देखिए यह आ गया इसका image quality देखिए कितना बिल्कुल भी चेंज नहीं हुआ है अगर आपको आप खुद से भी इसको इंस्टॉल करें चेक कर सकते हैं देखिए इसको बड़ा कर रहा हूं तो भी यह उतना फट नहीं रहा है मेरे हिसाब से तो image quality बहुत ही अच्छा है और इसका file size देखिए कितना है यहां पर details के जाकर देखता हूं देखिए इसका file size हो गया पूर 89KB और इसका जो pixels था वह बिल्कुल भी चेंज नहीं हुआ है और वैसा कब ऐसा ही है बहुत ही अच्छा और useful app है आप भी यूज़ कर सकते हैं इसका link में आपको description में देदूंगा और वीडियो अगर आपको अच्छ है और helpful और अच्छली मिलते हैं नेक्स रीडियो में थैंक यू बाबाए